हेलो एवरीवन, ये तो हम सभी जानते हैं कि आंवला बच्चे हों या बड़े सभी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसे हम हमेशा के लिए स्टोर भी करके नहीं रख सकते हैं, इसलिए आज मैं इसके अचार की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। घर के कुछ मसालों के साथ अचार तैयार कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। एक किलो आंवला लिया है, इसे अच्छी तरह से धोकर मैंने साफ़ कर लिया है। एक स्टीमर में पानी गर्म करने के लिए मैंने पहले ही रख दिया था। अब उसमें मैंने आंवला सब ऐड कर दिए हैं और इसे 10 मिनट के लिए मैंने स्टीम के लिए छोड़ दिया है। 10 मिनट तक जब तक मैं अपना मसाला तैयार कर रही हूँ। अब एक फ्राई पैन में मैंने सौंफ, Mathi dana, थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा जीरा, सभी चीज़ों की क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आप सभी चीज़ों का क्वांटिटी मेज़रमेंट बिल्कुल ध्यान में रखकर ही इसे तैयार करें। अब मैंने लौंग और Kali mirch ये भी ऐड कर दिए हैं और इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पर हल्का सा मुझे बस इतना गर्म करना है कि इनका मॉइस्चर निकल जाए। लास्ट में मैंने जो पीला वाला सरसों होता है अचार के लिए हम तैयार करते हैं, और हींग, सभी चीज़ों को ऐड करके गैस बंद करने के बाद ही मैंने हींग ऐड की है, नहीं तो ये चिपक जाएगी। और अब मैं आपको हाथ से छू के भी दिखा रही हूँ कि मसाला बहुत ज़्यादा ओवर हीट नहीं है। अब मैंने इसे फिर भी और ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया है। दस मिनट बाद मैंने आंवले चेक किए हैं, देखिए इसकी बहुत ईजिली इसकी कलियाँ बनकर निकल रही हैं। अभी बहुत गर्म है तो इसे पाँच सात मिनट के लिए मैं साइड में रख दूँगी। उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कि कैसे किसी भी स्पून से या फोक से या किसी भी बड़ी चीज़ से आप इसको प्रेस करेंगे और इसकी कलियाँ बहुत ईजिली निकल जाएंगी। ये देखिए, अगर अभी बहुत गर्म है इसलिए मैं पाँच मिनट के लिए इसको भी ठंडा होने के लिए साइड में रख रही हूँ। तब तक मैं मसाला पीस कर तैयार कर रही हूँ। इनकी गुठलियों को भी आप साइड में रखिए और पानी में भिगाकर आप इससे बाल धो सकते हैं, इसका भी बहुत अच्छा यूज़ हो जाएगा। अब मैं मसाला ठंडा हो गया है तो इसे ग्राइंडर में ऐड कर रही हूँ। साथ में ही लाल मिर्च का पाउडर, Haldi powder और नमक, इन्हें भी इसी के साथ में ऐड कर रही हूँ ताकि ये मसाले में बहुत अच्छे से मिल जाएंगे ये, और पिसकर हमारा पूरा मसाला एक साथ तैयार हो जाएगा। अब मैं इस मसाले को पल्स मोड पर ही चलाऊंगी, धीरे धीरे चलाएंगे तो सारा मसाला अच्छे से पिसकर तैयार हो जाएगा और थोड़ा बहुत अगर दरदरा भी रह जाएगा तो भी वो अच्छा ही लगता है। ये देखिए मैंने इसको हल्का सा चलाया है और फिर अब इसे धीरे धीरे चलाकर मैं छोड़ दूंगी। पूरा एकदम महीन पीस नहीं भी पिसता है तो भी चलेगा और मसाले में नमक वगैरह सब ईजिली बहुत अच्छे से मिल गया। अब मैंने एक फ्राई पैन में या कढ़ाई में सरसों का तेल लिया है। आप चाहें तो कोई भी जो आपको पसंद हो रिफाइंड वगैरह भी ले सकते हैं। हमारे यहाँ अचार सरसों के तेल में ही सबको पसंद आता है। और मैंने इसमें थोड़ी सी Khadi lal mirch भी ऐड की है।
वो उससे तीखा और चटपटा अचार बन जाएगा। अब मैंने Kalonji ऐड की है। अचार में Kalonji का फ्लेवर सबसे ज़्यादा मस्त होता है। Kalonji को हल्का सा बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हम, देखिए तेल मैंने बहुत अच्छे से गर्म किया है, उसके बाद इसे गैस को बंद कर दिया है। इतना आप ये प्लीज़ ये चीज़ ध्यान से देखिए कि हमने कितना गर्म तेल लिया है। हमारी मिर्च और Kalonji जली नहीं है, सिर्फ सिक गई हैं। अब मैंने मसाला भी ऐड कर दिया है और मसाले के साथ ही जब हम इसमें अच्छी तरह से तेल और Kalonji और मिर्च में मिलाएंगे, इसके बाद ही मैं इसमें आंवला ऐड करूँगी। सभी चीज़ों को मिलाने के बाद देखिए हल्का हल्का सा ऑयल भी रिलीज़ होने पे आ गया, सारा मसाला गीला हो गया है। अब मैंने इसमें amla ऐड कर दिया है और आंवले को भी इसमें अच्छी तरह से धीरे धीरे मिलाएंगे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके, बहुत स्पीड से नहीं चलाना है। धीरे धीरे सारा मसाला हमारे आंवले की कली में अच्छी तरह से चिपक जाएगा। और देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना। आप इसे तुरंत डालकर तुरंत इसे पराठे या पूड़ी के साथ इंजॉय भी कर सकते हैं। अब मैंने इस चीनी के प्याले में सारे आंवले के अचार को ट्रांसफ़र कर दिया है। हमेशा अचार हम कांच के कंटेनर में या चीनी के प्याले में ही रखना चाहिए, इसे ये बाकी किसी भी मेटल के साथ रिएक्शन कर लेता है अचार, इसलिए हम इसे चीनी के या कांच के बर्तन में ही रखते हैं। ये देखिए हमारा अचार बनकर तैयार है चटपटा आंवले का। इसे आप छः सात महीने तक भी आप आराम से स्टोर कर सकते हैं।
और अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। Thank you.